आपसे किए हर वादे को हम निभाए हैं। ढाई साल के टेन्योर की बात कर रहा हूँ आज़ाद साहब की। आपसे किए हर वादे को हम निभाए हैं, अब की बार हम नई सोच के साथ आए हैं।
आप देख रहे हैं Young Bites, मैं हूं आपके साथ पूजा ठाकुर। आज के हमारे Political Pulse में मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूं सीनियर लीडर Naveen Bali से, जो कि Democratic Progressive Azad Party के साथ जुड़े हुए हैं। और इससे पहले आपको बता दें कि कांग्रेस के साथ भी काफ़ी लंबे समय तक जुड़े थे, लेकिन उसके बाद जो है इन्होंने अगली पार्टी का दामन जो है थामा। और किस तरह से इनकी पार्टी जो है वो काम कर रही है और किस तरह से लोगों के समर्थन में उतर रही है, इनसे जानते हैं। सबसे पहले आपका स्वागत है नवीन जी।
Thank you Pooja ji.
नवीन जी, जिस तरह से मैंने कहा कि लोगों के किन मुद्दों को लेकर आप आगे बढ़ रहे हैं और आपकी पार्टी किस तरह से जो है काम कर रही है?
मैडम, सबसे बड़ा मुद्दा हमारी Democratic Progressive Azad Party का ये है कि जो स्टेटहुड वापस दिलाना, जिससे हमारे लोग वंचित हो चुके हैं लास्ट पिछले तीन साल से। इतनी बुरी हालत है हमारी स्टेट की कि मैं क्या बताऊं। महंगाई अपनी चरम सीमा पे है, बेरोजगारी अपने चरम सीमा पे है। आप देख रहे हो कि जगह जगह धरना प्रदर्शन हो रहे हैं। कौन से डिपार्टमेंट के ऐसे कर्मचारी नहीं है जो स्ट्राइक पे नहीं है, चाहे किसी किसी हर किसी फील्ड में ले जाओ, इतनी बुरी हालत है। और उसी सोच के साथ हमारे आज़ाद साहब चल रहे हैं और आज़ाद साहब का पूरा समर्थन उन लोगों के साथ है जो आज के इस समय मुसीबतें झेल रहे हैं हमारे स्टेट के अंदर।
जी, तो किन किन लोगों के साथ आपकी मुलाकात रहती? डेली वेजर्स की बात की जाए, लगातार वो सड़कों पर है। उसके अलावा अन्य लोगों की बात की जाए, स्टूडेंट्स की बात की जाए, वो भी समय समय पर सड़कों पर रहते हैं अपनी मांगों को पूरी करवाने के लिए। तो क्या लगता है आपको कि अपनी मांगों को मनवाने के लिए केवल एक प्रदर्शन ही एक तरीका है या उसके अलावा भी कुछ और कर सकते हैं?
मैडम, जब तक हमारी सरकार नहीं आएगी तो हमने प्रदर्शन ही करने हैं। ये तो यहाँ बैठी जो सरकार है, एलजी साहब है, एलजी साहब को इस बात का संज्ञान लेना चाहिए। और ये जो लोग आज पचास पचास साल साल हो गए, चालीस चालीस साल के हो रहे हैं, ये कल कल रिटायर हो जाएंगे, ये अभी भी उसी पाँच छः हज़ार रुपये पे गुजारा कर रहे हैं। इतने बच्चे जवान हो चुकी हैं, बेटियों की शादी करनी है, इसके बारे में कोई चर्चा ही नहीं कर रहा। ये गवर्नमेंट जो इस समय इस बैठी हुई है, प्रेसिडेंट बैठी हुई है, इनकी कान कान पे जूं ही नहीं रेंग रही, समझ नहीं आ रही। और इसी वजह से आज़ाद साहब ने पूरा अभी पूरा फोकस हमारी स्टेट में दे रहे हैं। और कोई ऐसा लीडर नहीं है आज़ाद साहब के सिवाय जो अभी मैदान में है। सौ से ऊपर प्लस रैलीज आज़ाद साहब पूरे जम्मू कश्मीर में कर चुके हैं, ये आप मीडिया को पता है। पूरी सर्दी में, इतनी सर्दी में श्रीनगर बर्फबारी हो रही थी, आज़ाद साहब कश्मीर में बैठे हुए थे। किस लिए बैठे थे? ताकि आज़ाद साहब को जम्मू कश्मीर के लोगों का दुख दर्द मालूम है। इसी वजह से वो सड़कों पे हैं और अपने काम पे लगे हुए हैं। और हमारी कोशिश है जल्द से जल्द ये गवर्नमेंट चुनाव कराए, ताकि चुनाव में दूध का दूध और पानी का पानी हो, क्योंकि जो कैपेबिलिटी आज़ाद साहब के अंदर है, मैं नहीं समझता स्टेट के किसी और लीडर के अंदर है।
जिस तरह से आपने स्टेटहुड की वापसी की बात की, जैसे बात की जाए तीन सौ सत्तर पैंतीस ए की टूटने की, तो उसके बाद ये कहा गया था कि जैसे हालात सामान्य होंगे तो स्टेटहुड का दर्जा जो है वापस दिया जाएगा। क्या लगता है कि अभी तक हालात जो है सामान्य नहीं, इस वजह से वापस नहीं दिया जा रहा है, या इलेक्शन के स्टंट में इसको यूज़ किया जाएगा?
मैडम, अगर अगर हालात सामान्य होते, जैसा ये गवर्नमेंट दावा कर रही है कि जम्मू कश्मीर में हालात सामान्य हो चुके हैं, तो क्या अभी जो हमारे फ़ौजी भाई यहाँ शहीद हुए, जो यहाँ पे हमारे सियोट के अंदर जो वो भी हुआ, क्या ये सामान्य हालात दिखा रहे हैं, लोग मर रहे हैं, आज तभी स्टेटहुड की वापसी नहीं हो रही।
तभी शायद स्टेटहुड की वापसी नहीं हो रही है।
ये गवर्नमेंट आई थिंक जम्मू कश्मीर को लेकर सीरियस ही नहीं है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट, वो चाहती नहीं है यहाँ चुनाव हो। आज इनके अध्यक्ष हैं, उनसे आप बात करिए चुनाव की, वो कोई जवाब नहीं देते। हाँ जी हम बनाएंगे सरकार, हमारी सरकार बनेगी। भाई कहाँ से बनेगी? आप चुनाव कराने को तैयार नहीं हो। जब कोई मीडिया वाला आपसे को, कोई प्रश्न पूछता है, आप उसका दूसरा उत्तर देते हो। तो ऐसे मुझे लगता नहीं है कि this government is serious for conducting election in J and K.
कई पॉलिटिकल पार्टीज जो है चुनावों की तैयारी में जुट चुकी है, क्योंकि डेलिमिटेशन का प्रोसेस जो है वो पूरा हो चुका है। और ऐसे में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की बात की जाए, कांग्रेस पार्टी की बात की जाए, तो उनके द्वारा किस तरह से भारत जोड़ो यात्रा, फिर हाथ जोड़ो यात्रा, उसके अलावा अभी सत्याग्रह में भी कुछ समय पहले वो थे, तो लगातार पार्टीज जो है इस चीज़ को लेकर तैयारियां कर रही है। तो किस तरह से आपको लगता है कि डेमोक्रेटिक पार्टी की बात की जाए तो किस तरह से वो अपनी तैयारियों में जुटी है?
मैडम, मैंने आपको पहले भी बोला कि Democratic Progressive Azad Party, हमारे आज़ाद साहब इस समय अपना मैक्सिमम जो समय है कश्मीर, जम्मू कश्मीर के अंदर दे रहे हैं। वो हर हफ्ते के अंदर वो चार दिन जम्मू कश्मीर में रहते हैं, दो दिन दिल्ली जाते हैं, तो मैक्सिमम टाइम वो दे रहे हैं। जैसे आपने देखा कभी श्रीनगर में रैली हो रही है, कभी बारामूला में हो रही है, कभी जम्मू में हो रही है। हमारी, हम तो चाहते हैं इलेक्शन करवाएं और इसी वजह से हम, मुझे बताइए और कौन सी पार्टी समय तैयारी में है?
भाजपा कहती है कि हम पूर्ण बहुमत से जीतेंगे, आप किस तरह से इसे कहेंगे, क्या जवाब देंगे इसका?
मैडम, इसका मैं जवाब दूंगा। एक होता है ना वो बेशक्ल सा आदमी, वो जब शीशा देखता है वो समझता है बहुत सुंदर हूँ। वो ये ख्वाब लेके बैठे हैं कि हमारी सरकार बने। भाई कहाँ से बनेगी? आपने कौन से लोगों को काम किए? आपने कौन से महंगाई दूर की? आपने बेरोजगारी कहाँ खत्म की? आपने वर्क कल्चर कहाँ लाया? मुझे समझ नहीं आ रही आप क्या बातें कर रहे हो। जो चीज़ लोगों के मन में फिट ही नहीं बैठ रही। आप अगर आप कहते हैं हमारी सरकार बने, हम भी कहते हैं बनाओ सरकार भाई, इलेक्शन तो करवाओ, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, लेकिन करवाने को राजी नहीं है। एक स्टेटमेंट क्वेश्चन कुछ पूछा जाता है, जवाब कुछ दिया जाता है, तो ऐसे कैसे पॉसिबल है?
जी, तो आप क्या कहना चाहोगे कि किस तरह से लोगों के मुद्दे जो है वो हल हो सकते हैं?
मैडम, जब तक गुलाम नबी आज़ाद साहब को जम्मू कश्मीर की कमान नहीं दी जाएगी तब तक मुझे नहीं लगता कोई हल होगा, क्योंकि उनका ढाई साल का टेन्योर जम्मू कश्मीर में डिस्ट्रिक्टें देना, डिस्ट्रिक्टें उन्होंने इसलिए दी थी कि डिस्ट्रिक्टें इतनी इतनी बड़ी थी, लोगों को गरीब जनता हमारे यहाँ, उनको साठ साठ किलोमीटर बस में बैठ कर अपने काम करवाने आना होता था, वो शाम को घर नहीं पहुंच पाते थे, रात को कहीं होटल लेकर रुकना पड़ता था। तो आज़ाद जो डिस्ट्रिक्ट थी उनका यही विज़न था कि लोग अपना काम कराएं, जो नीयरेस्ट जाके उनको डीसी ऑफिस मिले, और उसमें अच्छा रहा, लोग उनकी इस पर खुश हैं। बाईस घंटे का वर्क कल्चर लाया, वो किस लिए लाया? उसमें आज़ाद साहब का एक विज़न था, वो विज़न ये था कि बाईस घंटे वर्क कल्चर मीन्स बेरोजगारी दूर होगी, दो दो शिफ्टों में काम होगा, और दो दो शिफ्टों में जब काम होता है तो बेरोजगारी दूर होती है, दो बंदों को काम मिलता है।
जी, कांग्रेस पार्टी की बात की जाए तो पूरे देश भर में अलग अलग कैंपेन वो चला रही है। आप खुद कांग्रेस पार्टी के साथ लंबे समय तक जुड़े हुए थे, तो क्या लगता है कि उनकी जो कैंपेन वो चला रहे हैं वो कितनी सफल रहेगी? और जिस तरह से भारत जोड़ो यात्रा हो रही है, हाथ जोड़ो यात्रा को लेकर वो आगे बढ़े, तो क्या लगता है कि आने वाले समय में कितने ज़्यादा कारगर साबित होंगे?
मैडम देखो, इस समय में हम लगे हैं अपनी progressive Democratic Progressive Azad Party को मजबूत करने।
नहीं, आप
हमारा हमारा ध्यान नहीं जा रहा, हमने दूसरी सोच रखी नहीं है। वो क्या कर रहे हैं करने दो आगे।
आप लंबे समय तक रहे उनके साथ, आप जुड़े हैं,
मैं बिल्कुल रहा हूँ, जिस दिन मैंने छोड़ा मैंने चैप्टर ही क्लोज कर दिया। मैंने उनतालीस साल उनको दिए हैं, उनतालीस साल में उन्होंने मुझे क्या दिया? मुझे मैं मुझे मेरे को लालची नहीं था, मुझे कोई पैसे की लालचा नहीं थी, मेरे को लीडर कोई एम एल ए नहीं बनना चाहता था, लोगों के काम करने के लिए हम जुड़े थे। लेकिन जब वहाँ भी यहाँ हमें इग्नोर किया गया, हम हमने खुद ही पार्टी के रास्ते छोड़ दिया।
क्या लगता है जो वो कैंपेन चला रहे हैं उनके लिए कारगर साबित होगी या नहीं होगी? ऐसे क्या आपका क्या राय है?
मैडम आपको लगता है? मुझे तो नहीं लगता। दो हज़ार चौदह के बाद मुझे बताओ, उन्होंने जितनी भी यात्राएं की वो आज सफल हुई। अभी इन्होंने लेटेस्ट जो यात्रा की वो भारत जोड़ो या भारत तोड़ो, मुझे नहीं समझ आया क्या कौन सी यात्रा थी, अगर उनको कामयाबी मिली। अभी इलेक्शन आ रहे हैं, एक दो स्टेट में इलेक्शन रिजल्ट सामने आएगा।
जी, हमारे मीडियम से जितने व्यूअर्स आपको देख रहे हैं, क्या कुछ कहना चाहोगे आप लोगों को, किस तरह से विश्वास दिलाओगे कि आपकी पार्टी जो एक ऐसी पार्टी है जो उनके हित के लिए काम करेगी?
मैं आपके माध्यम से जम्मू कश्मीर की जनता को शायरी के अंदाज में आज़ाद साहब की तरफ से जो उन्होंने काम किए हैं, एक ही बात मैं कहूँगा, आपसे किए हर वादे को हम निभाए हैं। ढाई साल के टेनों की बात कर रहा हूँ आज़ाद साहब की। आपसे किए हर वादे को हम निभाए हैं, अब की बार हम नई सोच के साथ आए हैं।
चलो, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के। साफ तौर से इन्होंने अपनी शायरी के अंदाज में बता दिया कि अब की बार नई सोच के अंदाज से जो है ये आगे बढ़ेंगे और लोगों के कई सारे मुद्दों को जो है हल करेंगे। हालांकि ये जब चुनाव होंगे उसके बाद जो विजयी होगा उसके बाद ही पता लग पाएगा कि किस तरह के काम हो रहे, किस तरह के नहीं। और लोग भी समझदार हैं, वो जानते हैं कि किस पार्टी की तरफ उन्हें जाना है, कौन सी पार्टी उनके लिए काम कर सकती है। अलग अलग पार्टी जो है अलग अलग तरीके से जो अलग अलग तरीके की कैंपेन चला के उनमें विश्वास जगाने की कोशिश कर रही है। अब किसका विश्वास जो है वो खरा उतरता है, आने वाला वक्त बताएगा। आप ऐसे देखते हैं Young Bites विद जर्नलिस्ट अमन शर्मा के साथ मैं पूजा ठाकुर, Young Bites जम्मू।